नमस्कार, मैं संजय कुमार शर्मा, BABA RASHTRIYA NEWS में आपका स्वागत है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ अज्ञारकुंड प्रखंड के अंतर्गत डुमुरकुंडा पंचायत का ये कौन सा गांव है भाई?
डुमरकुंडा।
ये डुमुरकुंडा। ये जमीन पे इन बच्चों को इतना तकलीफ है कि ये जो पास में जमीन खाली देख रहे हैं, यहाँ ग्राउंड हुआ करता था और बच्चे यहाँ खेला करते थे। आसपास के बच्चे यहाँ खेलते थे, जिससे बच्चों का मानसिक विकास हो रहा था। लेकिन यहाँ के स्थानीय भूमाफियाओं के द्वारा इस जमीन का कागज बनाकर उससे बेच दिया गया। आइए कुछ लड़कों से बात करते हैं कि क्या मामला था, कैसे क्या हुआ। आइए बात करते हैं।
इससे कुछ महीना पहले यहाँ पर ग्राउंड हुआ करता था। ये जो भी ये जो भी देख रहे हैं यहाँ पर आसपास में घर, घर के जगह ग्राउंड हुआ करता था, लेकिन कुछ भू माफिया के द्वारा हम लोगों को बोला गया कि आप लोग ग्राउंड को छोड़ दीजिए, ग्राउंड के बदले हम लोग ग्राउंड दे देंगे।
फेस्ट उधर, फेस्ट उधर कर।
हाँ, कुछ ही महीने पे, कुछ ही महीने पहले बोला था कि ये ग्राउंड दे देंगे, लेकिन अभी तक ना ग्राउंड दिया ना कुछ। और देखिए टोटल घर हो चुका, ना हम लोग कुछ नहीं अभी तक मिला।
तो भूमाफिया बोले थे कि ग्राउंड दे देंगे, नाम बता सकते हैं?
हाँ, ग्राउंड दे देंगे। नाम ऐसे क्या, सब तो गांव का ही है, क्या बताएं, किसका नाम बताएं, सब तो मिला है ये जो ये सब। खेल के मैदान में हमारे हमारे यहाँ से बहुत बहुत प्लेयर निकले भी हैं, बाहर खेले भी हैं, लेकिन आज वो वही मतलब प्लेयर यहाँ से जैसे मतलब टैलेंटेड है, सभी चीज़ टैलेंट है यहाँ पर। हाँ, यहाँ फुटबॉल भी हमेशा जहाँ जाता है वहाँ जीत के आता है, लेकिन अभी हम लोग का जो होम ग्राउंड यही मैं हम लोग का होम ग्राउंड था, वही आज बिक गया, तो कहाँ से क्या होगा।
आपने सुना इस बच्चे की बातें, ये यंग देश का भविष्य है और इनकी बातें सुने कि भूमाफियाओं के द्वारा खेल के मैदान को बेच दिया गया। बहुत ही दुख की बात। सरकार बच्चों का मानसिक विकास और शारीरिक और कई खेल प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए क्या-क्या कर रही है, और भूमाफिया गांव के खेलने वाला मैदान का डुप्लीकेट कागज बनाकर बेच दे रही है। और कुछ लड़कों से बात करते हैं कि कुछ क्या कहते हैं। क्या क्या बोल रहे थे बाबू?
हम लोग का जो मैदान है वो मतलब झूठा कागज़ लेके सीओ को भेज दिया है कि गलत पेपर है, ज़मीन है और बेच दिया है। हम लोग इतना दुख लग रहा है, खेल नहीं पा रहे। हम लोग का आगे का जनरेशन कैसे खेलेगा बताइए। हम लोग खुद खेल नहीं पा रहे, बॉल नहीं है, मैदान नहीं है, घर द्वार बना दे रहा है, कैसे होगा बोलिए। ग्राम का लड़का लोग कुछ जैसे मतलब लिख रहा है, कोई आगे बढ़ने का चेष्टा कर रहा है, ये लोग रोक दे रहा है। ये सब बहुत गलत हो रहा है। आप लोग देखिए, कुछ कीजिए।
क्या नाम हुआ?
सजल बावरी।
अच्छा लगा आपसे मिलके कि आपने भविष्य के बारे में सोचा और अपने बच्चे के बारे में देखा आपने कि एक गांव का ही लड़का है। इन्होंने कहा कि हम, हम लोग तो नहीं खेल पा रहे हैं, लेकिन आने वाला जनरेशन हमारे बाल बच्चा का खेलने का कोई जगह नहीं बच रहा है। ये बहुत दुख की बात है। क्या बोल रहे थे बाबू, क्या कुछ कह रहे थे, बोलिए।
सीओ को लेटर लिखे थे लेकिन अभी तक कुछ तो रिप्लाई नहीं हुआ हम लोग का। जो भी हम लोग को थोड़ा सा खेल के आ रहे हैं मैदान में। बस यही बोल रहे थे कि सीओ को लेटर लिखे थे तो अभी तक कुछ रिप्लाई नहीं हुआ हम लोग का जो बोले थे।
कुछ भी इसका खिलाफ में कुछ कार्रवाई नहीं हुआ।
आपने सुना गाँव वालों ने सीओ और थाना दोनों जगह लिखने के बाद भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुआ कि डुप्लीकेट कागजों पे भी रजिस्ट्री हो जाता है और बच्चों का खेलने का ज़मीन उनसे छीन लिया जाता है।
बार नहीं कम से कम दो बार तीन बार हम लोगों ने ले
और मुझे तो लगता है कि जब ये सरकारी ज़मीन है तो इसका मोटेशन ना हुआ होगा। क्या मोटेशन हुआ होगा जी?
हम्म।
नहीं हुआ होगा।
हम लोगों ने सीओ को इस तरह लेटर लिखा था कि सीओ जी अगर ये आपका अगर किसी का अगर निजी ज़मीन है तो आप उसका जांच कीजिए, हम लोग खुद ब खुद हट जाएंगे। ना वो उन्होंने जांच किया ना कुछ किया, ना देखने भी कोई सीओ से कोई सीओ की तरफ से कोई आदमी भी यहाँ पर जांच पड़ताल कुछ करने नहीं आया। बस जो हो रहा हो रहा। एक बार नहीं हम लोग तीन तीन बार लेटर ले, मेरे पास रिसीविंग भी है इसका।
है।
हाँ रिसीविंग भी है इसका।
दीजिएगा।
ठीक है।
बहुत बहुत आपका धन्यवाद। आज यहाँ हम डुमरकुंडा के स्थानीय बच्चों लोग के कहने पर यहाँ आए थे और जानकारी मिला यहाँ पर कि इनका जो पुराना माठ था, जहाँ पर ये कई सालों से यहाँ खेलते आ रहे थे, तो कुछ यहाँ का स्थानीय लोगों के द्वारा ही भूमाफिया के रूप में यहाँ का ज़मीन का डुप्लीकेट कागज़ बनाया गया है और उसको धीरे धीरे कर कर बेच दिया गया है। कहीं ना कहीं लेने वाले भी इसमें बेवकूफ़ बने हुए हैं, क्योंकि यहाँ का कोई जमाबंदी खाता में ये सब ज़मीन नहीं है और ना ही जो लोग यहाँ पर जो ज़मीन पे अपना घर बना रहे हैं, इनको कहीं जमाबंदी यहाँ मिलने वाला मोटेशन इनका नाम पे होने वाला नहीं है। नहीं मोटेशन होगा ना रसीद कटेगा, भविष्य में कभी ना कभी यह टूटेगा और टूटेगा तो इनका पैसा भी नुकसान होगा। पर यही है कि इसमें भू माफिया वाला लोग लाल हो रहे हैं और इसमें इनके अनुसार, इनके ग्रामीणों के कहे अनुसार कहीं ना कहीं अंचल भी इसमें दोषी है, क्योंकि अंचल को इन लोगों बार बार सूचित किए हुए, लिखित रूप से सूचित सूचित किए हैं, लेकिन अंचल का कोई रिप्लाई नहीं है। तो ये बहुत ही दुखद है, क्योंकि हम लोग खुद सरकार में हैं और सरकार में रहते हुए ऐसे पदाधिकारी अधिकारी अगर इस तरह का काम कर रहे हैं तो सरकार से लोगों का भी विश्वास उठता है। और हम इसी कारण से यहाँ आए थे कि सरकार पर से इनका विश्वास ना उठे और हम लोग इसके लिए पदाधिकारी अधिकारी को घेरने का भी काम करेंगे, उनसे पूछताछ भी करेंगे कि स्थिति ऐसी स्थिति क्यों आई कि जब ग्रामीण ने लिखित दिया आप जांच क्यों नहीं किया, स्थानीय स्तर पर जा करके आप स्पॉट पर क्यों नहीं जांच कर रहे हैं कि आखिर ये अगर सरकारी जमीन है तो फिर इसको कैसे कोई बेच सकता है, अगर जब सरकारी नहीं है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, जो भी होना चाहिए तो कार्रवाई होना चाहिए, और नहीं है सरकारी तो फिर उसका रसीद कटना चाहिए, उनका मोटेशन होना चाहिए। तो ये यहाँ पारदर्शिता देखने नहीं मिल रहा है। इसके लिए हम लोग ग्रामीणों को आज आश्वासन हम दे रहे हैं अपने तरफ से कि जल्द से जल्द इस पे पूछताछ सीओ अंचल अधिकारी के ऑफिस में बैठ करके अंचल अधिकारी से करने का काम करेंगे। मैं बिट्टू मिश्रा, युवा राष्ट्रीय जनता दल धनबाद जिला अध्यक्ष।
पीछे खड़ा तब ना। आ जाओ सब आ जाओ।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।